कभी आपने सोचा है कि ये जो हम अपनी इतनी बिजी लाइफ गुजारते हैं, अगर कभी किसी पर रुख जाए तो क्या होगा? आज की एक्स्प्लेनेशन में हम एक ऐसे ही गाउं की स्टोरी को डिसकस करेंगे, जहां अचानक हर चीज रुख गए और जब वापस नॉर्मल हुई तो ऐसी घट नाए घटी जो किसी के वहमोगुमान में भी नहीं होंगी। मुवी के स्टार्ट में हम मिडविच नामी एक गाउं को देखते हैं जहां हर तरफ रौनक और चहल पहल थी। सभी लोग गाउं में एन्वल फंक्शन की तयारी कर रहे थे। जैसे ही घड़ी पे दस बचते हैं तो हर इनसान जानवर परिंदे सब के सब जहां थें वहीं स तो जाते हैं तब ही माइक नामी एक आदमी शहर से आ रहा था जैसे ही वह उस गाउं की हुदूत में दाखिल होता है तो वह भी सो जाता है उसके गाड़ी का एकसिडेंट होता है और वह मर जाता है इस दुर घटना की खबर आसपास के गाउं कजबों यहां तक के गवर्म नामी एक डॉक्टर वहां भागा हुआ आता है वो बेसिकली इसे गाउं का रहने वाला था लेकिन कुछ काम से बाहर गया हुआ था एलन परिशान था क्योंकि उसकी वाइफ बार्बरा नहीं मिल रही थी लेकिन अब जो होने वाला है उसे देखके वहां मौजूद सभी ल नहीं था मिडविज गाउं की स्कूल प्रिंसिपल जिल अपने हजबन माई को तलाश कर रही थी हमने शुरू में देखा था कि माई की तो डेथ हो गई है जिल उसे आसपास ढून रही थी फिर अचानक कोई उसे बताता है कि उसके हजबन की डेथ हो गई है जिल समझ नहीं पा रही थी कि उसके हजबन को अचानक क्या हो गया फिलोसफर साइंटिस कोई भी इस वाकिये को पता नहीं लगा पा रहा था दिन गुजरने के साथ साथ मिडविच में सब कुछ नॉर्मल हो जाता है मामुलाते जिन्दगी अपने नॉर्मल रूटीन पे आ जाती है लोग भी इस हाथ से को भूलने लगे थे लेकिन ये सुकून बस अगले चंद हफ्तों के लिए ही था क्योंके बाद में तो उन सब की जिन्दगियां हमेशा के लिए बदलने वाली थी उन्हें क्या मालूम था कि जिन्दगी उनके साथ ऐसा खेल खेलेगी कुछ दिन बाद एलन नोटिस करता है कि गाउं की ज्यादा तरह औरतें प्रेगनेंट हो गई हैं ताज़ग की वाद ये थी कि एक क्या लिनामी औरत जो तकरीबन पिछले एक साल से किसी के साथ इंटिमेट नहीं हुई वो भी प्रेगनेंट हो गई थी जिल और एलन की वाइफ बारबरा भी प् करती है इसके इलावा वो ये भी बताती है कि रूटीन चेक अप से लेकर डिलिवरी होने तक उन औरतों के सारे अखराजात हुकूमत उठाएगी तीन हजार डॉलर का सुनके सभी प्रेगनेंट औरतों की फैमिली बच्चे पैदा करने के लिए मान जाती हैं वाद गुजर ले गई थी ताकि इस बच्ची पे वो एक्सपेरिमेंट करके बाकी बच्चों की असलियत का पता चला सके लेकिन सुजान को भी पता नहीं था कि वही बच्ची बाद में उसकी मौत का सबब बनेगी पहले कुछ महीनों तक जब तक वो बच्चे जरा बड़े नहीं हुई सब नॉमल चलता रहा लेकिन जल्दी जल नोटिस करती है कि उसका बेटा डेविट नॉमल बच्चों से बिलकुल अलग है जिस उमर में बच्चे अभी क्रॉल करते हैं डेविड ने क्यूब की मदद से अपना नाम लिख लिया था बार्बरा और एलन भी नोटिस करते हैं क वो अपनी आईस से अपनी मॉम को हिपनिटाइस करके बार्बरा का बाजू गरम पानी में डाल दीती है उस दिन लकीली आलन घर आ गया था जिस वज़ज़ से बार्बरा की जान बच गई लेकिन बार्बरा इस वाकिये को अपने जहन से निकान नहीं पा रही थी एक दिन वो गाउं से थोड़ा दूर पहाड़ी से चलांग लगा की अपनी जान दी दीती है एलन कहीं न कहीं जानता था कि बार्बरा की मौत की जिम्मेदार मारा है लेकिन वो इस बारे में किसी से कुछ नहीं कहता सुज़ज़ करती है कि सभी बच्चे जिन होने एक साथ जनम लि जिम्मेदार वो ही बच्चे हैं सुज़ज़ उनसे एक और बात शेयर करती है कि मुझे ऐसा लगता है मारा उन सब बच्चों की लीडर है क्योंकि सभी बच्चे उसे फॉलो करते हैं कुछ सालों बाद जब वो बच्चे साथ साल के हो जाते हैं तो वो बिलकुल बच्चों की तरह जहीन होते हैं उनमें वैसे तो हर बात अजीब थी लेकिन एक बात जो उन्हें देखने वाले सभी लोगों को परिशान करती थी वो ये थी कि ये सभी बच्चे एक लाइन में गर्ल बॉय का पेर बना के चलते थे सिवाई डेविट के क्यूंकि डेविट की पार्टनर तो मरी हुई पैदा हुई थी यही वज़ा थी कि डेविट अपनी मॉम के साथ थोड़ा अटाश था वो उन बाकी सब बच्चों से बहुत अलग नीचर का था गाउं में उनकी इतनी दहशत पहल गई थी कि कोई भी उनके पास से गुजरता तक नहीं था सभी ब जिसका नतीज़ ये होता है कि डॉक्टर हमेशा के लिए अंधा हो जाता है लेकिन जब डॉक्टर होश में आता है और उससे पूछा जाता है कि उसके साथ क्या हुआ उससे कुछ भी याद नहीं था गाउंवाले जानती थे कि इस घटना के पीछे भी इन ही बच्चों का ह जिल कहती है कि इन्हें स्पेशल क्लासिस की जरूरत है जिसमें आप इन्हें यूमैनिटी के बारे में पढ़ाएंगे कि इनसानों के साथ कैसे पेशाया जाता है लेकिन एलन मना कर दीता है सभी बच्चे रोज की तरह एक कतार बना के कहीं जा रहे थे कि अचानक डेविट कतार तोड़के मरी हुई बच्ची की ग्रेफ पे आता है डेविट को इस तरहां लाइन छोड़के जाता देख सभी बच्चे हैरान होते हैं क्योंकि मारा के पूछे बिना कुछ नहीं होता था मारा खामुशी से खड़ी ये देखती रहती है लेकिन उसे कुछ नहीं कहती डेविट जब कबरिस्तान जाता है तो वहां वो उस मरी हुई बच्ची की मौम को देखता है जो अपनी बच्ची की मौत के सदमे से अभी तक नहीं उभर सकी वो अपनी बच्ची की मौत का जिमेदार इन बच्चों को ही ठहराती है डेविट देखता है कि कबरिस्तान में उस बच्ची की कबर तो है ही नहीं। वो सोच में पर जाता है कि अगर वो मर गई थी तो उसे यहां ही होना चाहिए था। तब ही वहाँ आलन अपनी वाइव बार्बरा से मिलने आता है। आलन उसे इगनूर करता है लेकिन डेविड उसके हाथ पकड़ के ये शो करवाता है कि उसे भी इस बात का दुख है। डेविड की इस पॉलाइट नीचर को देखके आलन उन सभी बच्चों को क्लासिस देने के लिए मान जाता है। कलास के पहले दिन सभी बच्चे टाइम से आते हैं। एलन को जिल किसी काम से आफिस बुला लीती है। उसके जाते ही बच्चे अपने बुक्स खोल के पढ़ने लगते हैं। तब ही वहाँ क्लीनर कमरी की सफाई करने आ जाता है। शायद उसके किसमत खराब थी। उस दिन वो आते ही बच्चों पे तंस करने लगता है। और एक बच्चे को हिट करता है। सभी बच्चे गुसे में आ जाते हैं। उनकी आँखें चमकने लगती हैं। वो उस क्लीनर को हिपनोटाइस करके छट पे ले जाते हैं। और फिर जैसे ही उनकी आँखों का कलर रेड होता है वो क्लीनर नीचे छलांग लगा दीता है। ऐलन और जिल भाग के आते हैं लेकिन उसे बचा नहीं पाते। बच्चे भी ना बताए खुद ही वापस अपने घरों को चले जाते हैं। एलन सुजैन से मिलने जाता है और उससे इस केस के प्रोग्रेस पूछता है कि इन्वेस्टिगेशन कहां तक पहुँची। सुजैन कहती है कि जब से ये बच्चे पैदा हुए हैं अब तक तक तकरीबन 30 बंदों ने खुदकुशी की है। फिर सुजैन उसे अ पूटिस करता है कि मारा कहीं जाने की तैयारी कर रही थी। वो बिना मारा से कुछ बात किये अपने कमरे में चला जाता है। मारा और उसके साथियों ने डिसाइड किया था कि वो लोग गाउं से दूर एक गुदाम में रहेंगे। किसी भी बच्चे के पैरेंट्स में इत नहीं जाएगा। मतलब कि ये उस आदमी को अभी भी समझ नहीं आई थी कि उसकी बच्ची नॉर्मल नहीं है जो बिलावजा मरने चला आया। जब उस जित करता रहता है तो मारा को उस पे बहुत गुस्सा आता है। वो उसे हिप्नोटाइस करके उसकी गाड़ी को एक ओल सकती है। इसलिए जितना जल्दी हो सके इस गाउं को खाली करवाओ। मारा डेविट से उसके इस बहेवियर के बारे में पोच्चती है कि वो क्यूं दूसरों से अलग रहता है। इससे पहले कि डेविट कुछ बोलता चर्च का एक पादरी मारा पे गंज से निशाना सेट करता है। इससे पहले कि वो गोली चला था बागी बच्चे उसे देख लेते हैं और उसे खुद की गोली से खुद की जान लेना पड़ती है। डेविट और दो और बच्चे सुजैन से मिलने आते हैं। वो देखते हैं कि सुजैन भाग रही है। फिर वो उसकी लैब में जाते हैं जहां उन्हें उस बच्ची की लाश नजर आ जाती है अपनी पार्टनर को इस रने देखिया को हिपनोटाइस करते हैं। इस गलती की सजा देने के लिए और चूง कि सुझेन हिपनोटाइस थी वो अपने औजारों से खुद को ही भयानक मौत दे देती है इन हाथ साथ से तंग आकर सभी गावाले उन बच्चों को मारने आते हैं एक लेड़ी हाथ में जलती हुई लकडी लिए बहुत गुस्से से आगे बढ़ रही थी लेकिन बच्चे उन्हें भी नहीं छोड़ते हिपनोटाइस करते हैं और वो सभी लोग आपस में ही एक दूसरे को खतम कर देते हैं और जो लेड़ी आगे आगे आ रही थी वो खुद को जिन्दा जला लेती है एलन और जल डिसाइड करते हैं कि यही वक्त है इन बच्चों को खतम करने का क्यूंकि अगर हमने ऐसा ना क थे लेकिन पहली गाड़ी में से जो पुलीस आफिसर निकलते हैं बच्चे उन्हें हिपनोटाइस कर दीते हैं और जब सभी मिलिटरी और पुलीस की गाड़ियां वहां पहुँचती हैं तो सब लोग आपस में ही एक दूसरे को खतम कर देते हैं यहो क्या रहा है मुझे त करना है क्या जो सब को खतम किये जा रहे हैं एलन शाम में बच्चों की क्लास लेने आता है तो उसके पास बॉक्स में एक बॉंब होता है जिस पर टाइमर सेट था इन बच्चों के बारे में एक और बात आपको बताती चलूं कि इन में अगले इंसान का माइंड पढ़ने क की पावर भी मौजूद थी यही वज़ा थी कि वह अपनी जानिब आने वाले सभी खतरात से निमट लेते थे मारा एलन का दिमाग पढ़ने की कोशिश करती है एलन को भी सुजैन ने उन बच्चों की इस पावर के बारे में बताया हुआ था इसलिए वह अपने दिमाग मे ले जाने लगती है बच्चों को बहुत उस्सा आता है कि वह कैसे इनके साथ ही को ले जा सकती है लेकिन उनकी पावर की एक कमजोरी यह थी कि वह एक वक्त में दो लोगों को हिपनोटाइस नहीं कर सकते थे तो इसलिए जिल देविट को वहां से बाहर लाने में काम्याब ह जाती है अब एलन का दिहान चूंके भटक गया था तो मारा उसके माइंड को पढ़ लेती है और समझ जाती है कि दीवार के पीछे एक बाम है जो अनकरीब ब्लास्ट हो जाता है जिसमें सभी बच्चे और एलन अपनी जान से हाथ धो बैठते हैं जिल देविट को वहां से निकालने में कामयाब हो जाती है जिल उसे गाड़ी में ले जाती है और कहती है कि वो यहां से कहीं दूर चले जाएंगे और अपनी जिंदगी की एक नई शुरुआत करेंगे लेकिन डेविट के माइन में तो वही बॉम वाली दुरगटना गूम रही थी वो बाहर की नहां रहेगा या वो यह सोचेगा कि उसे अपने बाकी साथियों की मौत का बदला लीना है मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और इंट्रेस्टिंग मूवी के साथ तब तक के लिए गड़ लाक एंड थैंक यू फॉर वाचिंग